साथ जी आज आज आप तीसरा कोर्स खत्म हुआ है देखते हैं आपको क्या फर्क महसूस हो रहा है पड़िये क्या लिखा हुआ कि एल है एल वेरी गुड एफ और यू गुड आप पहले वाला है टी है पहला वाला की उसके बाद कोशिच करिए नहीं नहीं आ रहा चलिए दूसरी आख से देखिए एल बहुत बहुत बधाईयों आप जीरो से हीरो बनना शुरू हुए है पहला अक्षर आपको दिखना शुरू हुआ आपको सिर्फ लाइट दिखा करती थी राइट आख से और कुछ भी दिखाई नहीं देता था हाथ भी हिलता हुआ मैसूस नहीं होता था ठीक है उससे आ आप पहला अक्षर पड़ें देखें दूसरी लाइन में कुछ दिखता है के नहीं दूसरी लाइन को दिख रहा है राइट में चाहे यू है यू के पास कोशिश करिए तो साहा जी आपको बहुत बहुत बधाईयों आप जीरो से 30 फिट कुछ नहीं दिखता था उससे आप आपकी राइट आग 30 फिट देखना शुरू कर दी है आपकी जिन्दगी में एक ये बहुत बड़ा अच्यूमेंट आया है मात तीसरे कोर्स के बाद अतलब सबाद दो महीने हुए आपको इजाज लेते और आप कहा पोच गए तीसरी दूसरी लाइन का एक अक्षर आपको 6, 8, 7, 5, 6, 6, 3, 6, 3, 5, 2, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 5, 2, 3, 5, 2, 5, 2, 3, 5 के बीच में एक अक्षर और रहा है बहुत बढ़ा ही हो आपको आज आप चोथी लाइन बिल्कुल सही पढ़ रहे है एक अक्षर कम आ रहा है इसमें शाह जी जब आप पहली बार आए थे तो आपको चश्मे से बिना चश्मे से ठीक पहले कोर्स के बाद दूसरे कोर्स के बाद पहला अक्षर आया आज तीसरे कोर्स के बाद आपको चोथी लाइन के चार अक्षर आना शुरू हुए बहुत सारी बदाई हो आप जीरो से चार लाइन पे पहुँचे इस से जादा और खुश लाइन पड़ रही है चार एक अक्षर उसमें गिंती कम आ रही है देखें लेफ्ट आग क्या पोजिशन है परो 8529387546352 पीच में क्या थी प्रीयों फाइब लाइन वेरी नाइन वेरी नाइस के गीचे उसके नीचे नहीं घंदा है ठीक शाहजी बहुत सारी बदाई आपके जिन्दकी में फिर वो रोनक आना शुरू हुई जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते थे आपने कहा का दिखाया था अब बहुत सारे जाये कोलकाता में दिखाया था है अधरबाद में यलभी प्रसद में दिखाया था और को इसका कोई इलाज नहीं है और आपको सूर्दास बनके जीना पड़ेगा ठीक दीरे-दीरे जो रोशनी है वो भी खत्म हो जाएगी इसकी केर करो बस ठीक तो यह पोजिशन आ हो गई थी आप जब यहां आये थे तो आपको मात एक अक्षण दिखा करता था लेफ्ट अंक से ठीक आज आपने पांचवी लाइन पूरी पड़ी है पांच गुना रोशनी हो गई है मात तीसरे कोर्स के बाद ठीक राइट आग में चोथी लाइन दिख करना शुरू हो गई है उसके चार अक्षर आपने पड़े और लेफ्ट आंच से आपने पांच वी लाइन पूर्ण पड़ी है ठीक बहुत सारी बधाई हो कि आप क्या पास का काम अराम से आप कर पाएंगे क्योंकि आपको पास की रोशनी दोनों आखों में आ गई है दिखाई पड़ता है 5293875463952428356 उसके नीचे नीचे नहीं आता है यह चोटा लगता है पहला 374 बिल्कुल सही बिल्कुल सही 7466 बहुत अच्छे और लाइट लाश्ट या 5 वरी गुट वरी गुट फाइव है बहुत अच्छे बहुत सारी बदाईयो शाजी आज आपने चश्मे से पूरी लाइन जो एक नार्मल इंसान पड़ता है वैसे आपने छटी लाइन भी पड़ी है और जिन्दिकी अब आसान हो गई है क्योंकि पड़ी का काम कर सकते हैं ठीक तो जिन्दगी से अपाहिजता आपकी खत्म हो रही है और इश्वर करें यह आपका परिशानी खत्म होती चली जाए और आप फिर सर्विस जॉइन कर पाएं बहुत बदाईयो तैंकि शाजी बहुत सारी बदाईयो आपको पेरिफेरल वीज बहुत बदाईयो देखें राइट आंक का क्या हाग है साजी बहुत सारी बदाईयो आपकी राइट आंक जो बिलकुल डेड हो गई थी बटन जैसी हो गई थी शोपीस हो गई थी उस आख से आज आपको पेरिफेरल वीजन आना शुरू हुआ है ठीक ऊपर साइड में 2.2 इंच नीचे 4 इंच आपके राइट एंड साइट पे 1.9 और लेप एंड साइट पे 2.1 इंच आपकी रोशनी हो गई है यह पेरिफेरल वीजन की यह बाइफोकल वीजन होना शुरू हुआ इससे आपकी जिंदिगी में बहुत सारे चेंज आएंगे पढ़ने में भी आपक के कौने कौने में उन्हें आप दिखा सकते हैं सिर्फ आप उन्हें बचा सकते हैं जिन्दगी दुबारा जीन की रहा आप ही उन्हें दिखला सकते हैं और यह सिर्फ हो सकता है उजनी नेद्रचित साले में देश के दिल मधहप्रतीश के मध्य में बसाद अच्जेन नगर है उज्जेन के मध्य पटनी बाजार में एक होस्पिटल है जी हाँ पर उज्जेन और उज्जेन के बाहर से आने ओले लोगों को नेटर के लिए बहत्र इलाज करने के सुधा दी जाती है झाल झाल